फोर्थ क्वेश्चन करते हैं, B E and C F are two equal altitudes of triangle ABC. Using RHS congruence rule, prove that the triangle ABC is isosceles. यहाँ पे हमें बताया गया है कि BE और CF ये इक्वल एल्टीट्यूड्स हैं, ठीक है, किसके? ट्रायंगल ABC के। फिगर ड्रॉ कर लेते हैं, देन आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। लाइक like मैंने ये एक ट्रायंगल ड्रॉ कर लिया, ट्रायंगल का नाम लिख देते हैं ए बी सी। अब एल्टीट्यूड क्या दिए हुए हैं हमें? बी ई, मतलब वर्टेक्स बी से एल्टीट्यूड है, बी से एल्टीट्यूड किस पे आ जाएगा? ए सी पे, ठीक है। ऐसे ही सी एफ एक एल्टीट्यूड है, तो वर्टेक्स सी से ये किस पे जाएगा? ए बी पे। एल्टीट्यूड आपको पता है ना 90 डिग्री के होते हैं, मैं यहाँ 90 डिग्री का साइन लगा देती हूँ, ठीक है। जो वर्टेक्स बी से आ रही है ये लाइन, इसका नाम क्या है? बी ई, तो इसका है सी एफ। ओके, हमें ए बी सी ट्राइंगल को आइसोसेलेस प्रूफ करना है। इसी तरह का क्वेश्चन हमने 7.2 में आई थिंक क्वेश्चन 3 और 4 है वो भी अटेम्प्ट किए थे, बट यहाँ पे ना ऑलरेडी मेंशन है कि आप आर एच एस यूज़ करोगे। उन क्वेश्चंस को हमने प्रूव किया था एंगल साइड एंगल यूज़ करके। देखो क्योंकि ये 90 डिग्री का गिवन है, एंगल ए कॉमन है और ये वाली साइड इक्वल है इस वाली साइड के, तो हमने ये triangles को कॉन्ग्रुएंट दिखाया था। बट वहाँ पे हमने यूज़ किया था, क्या यूज़ किया था? एंगल साइड एंगल। और यहाँ पे हमें मेंशन क्या है, हमें यूज़ करना है R H S congruence. That's why हम लोग क्या करेंगे, हम इस वाले ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट दिखाएंगे इस वाले ट्रायंगल से। मैंने दो अलग-अलग कलर्स का यूज़ किया है हाईलाइट करने के लिए ट्रायंगल को। अगर हम triangles को कॉन्ग्रुएंट दिखा देंगे ना, तो हम ये बोल सकते हैं कि एंगल बी इक्वल है एंगल सी के by corresponding part of congruent triangle use करके। यहाँ पे हम लिखेंगे in triangle B E C and triangle C F B. सबसे पहले हम गिवन ले लेते हैं, बी ई इक्वल है सी एफ के, ये हम लोगों को गिवन है। एल्टीट्यूड्स आर इक्वल, ये गिवन है ना हम लोगों को, इसका हमने यूज़ किया। देन हमें पता है कि ये जो एंगल हमें दिया हुआ है ये 90 डिग्री का है और ये भी 90 डिग्री का है। एल्टीट्यूड 90 डिग्री पे होता है। यहाँ पे हम लिखेंगे angle B E C equals to angle C F B.
एल्टीट्यूड है, दैट्स वाई ये है 90 डिग्री का। ओके, देन आप लोग देख रहे होगे फिगर में जो ये बेस है बी सी, इसको रेड कलर से भी इंडिकेट कर रहे हैं, ब्लू कलर से भी। इट मीन्स बी सी तो कॉमन है। यहाँ, यहाँ पे हम लिखेंगे B C equals to B C और ये कॉमन है। देखो यहाँ पे हमने दोनों triangles में 90 डिग्री के एंगल्स दिखाए हैं। 90 डिग्री के एंगल्स को हम क्या बोलते हैं, राइट एंगल। तो यहाँ पे हमने आर दिखा दिया। देखो 90 डिग्री के सामने वाली साइड बी सी है इसमें और इस वाले में भी बी सी है, B C equals to B C ये दिखाया था ना। 90 डिग्री के अपोजिट वाली साइड कौन सी होती है, हाइपोटेन्यूज। तो ये जो हमने बी सी इक्वल दिखाया है, यहाँ हमने दिखा दिया हाइपोटेन्यूज इक्वल है दोनों ट्राइंगल के, और ये हमने साइड इक्वल दिखाई है। तो यहाँ से हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं कि ट्राइंगल बी ई सी कॉन्ग्रेंट है ट्राइंगल सी एफ बी के। किसका यूज करके, by R H S congruence rule. ये रफ काम हम लोग इरेज कर देते हैं। triangles को कॉन्ग्रेंट दिखा चुके हैं, तो अब हम क्या कह सकते हैं कि एंगल बी इक्वल है एंगल सी के by C P C T, corresponding part of congruent triangle. Angle B और एंगल सी ये इस बड़े वाले ट्रायंगल का भी हिस्सा है। ट्रायंगल ए बी सी का पार्ट है ना एंगल बी और एंगल सी, और ट्रायंगल ए बी सी में दो एंगल इक्वल हो गए तो अब हम क्या कह सकते हैं, ये जो ट्रायंगल है आइसोसेलेस ट्रायंगल है। Therefore we can say that triangle ABC is an isosceles triangle. Hence proved.